भाई swati maliwal के केस में क्या नया चल रहा है ब्रो? swati maliwal जो है वो aam aadmi party की राज्यसभा की एमपी है। तो swati maliwal जब kejriwal के घर गई 13 मई को, तो bibhav kumar जो कि पीए हैं kejriwal के, उनके ऊपर फिजिकली असॉल्ट किया। 3-4 दिन तक उन्होंने कोई एफआईआर दर्ज नहीं कराई थी, सिर्फ एलिगेशन लगाया, पुलिस को बुलाया। तो पहले तो aam aadmi party ने कहा कि हाँ, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि bibhav kumar ने उनके ऊपर हाथ उठाया था, उनकी पिटाई करी थी। उसके बाद अगले दिन क्या हुआ ना कि मामला पलट गया। उसके बाद aam aadmi party जो है उन्होंने कहीं ना कहीं swati maliwal को ये बोलना शुरू कर दिया कि ये जो है ये तो बीजेपी की एजेंट बनकर आई थी, ये जानबूझ के डिफेम करने के लिए ये सब कर रही हैं, सब नाटक कर रही हैं। और उसके बाद swati maliwal ने भी जो है एफआईआर कर दी इसकी। तो ये 16 मई को यहाँ पे एफआईआर हुई है। अब एफआईआर में उन्होंने एक्यूज लगा दिया bibhav kumar. 18 मई को जो है वो अरेस्ट हो गए। अब जब bibhav kumar अरेस्ट हुए तो उन्होंने अपनी बेल के लिए अभी प्ली डाली थी, लेकिन उस प्ली को कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि भाई ऐसा देखने से लगता नहीं है कि swati maliwal ने ये सब एक्शन जो है वो कोई प्री मेडिटेशन के द्वारा किए हैं, मतलब ऐसा नहीं कि उन्होंने पहले से साजिश कर रखी थी। और इसके अंदर फिर swati maliwal वो भी थोड़ा सा इमोशनली ब्रेकडाउन हो गई थी। उनका ये कहना था कि dhruv rathee जो है उन्होंने भी वन साइडेड वीडियो उनके ऊपर बना के डाली हुई है, तो उनके ऊपर काफी डेथ थ्रेट्स आ रहे हैं और सब लोग मिलकर मतलब एक साजिश चल रही है aam aadmi party उनको डिफेम करने की। तो अभी जो bibhav kumar जो है ये kejriwal के बहुत ही पुराने मित्र हैं। 2005 में कबीर एनजीओ चलाया करते थे, तब manish sisodia और kejriwal इसको चलाया करते थे, तो bibhav kumar उनको तब से उनको जानते हैं। और ये नहीं है कि विभव और स्वाति भी बहुत पुराने मतलब एक साथ काम कर चुके हैं। बट इसमें कंट्रोवर्सीज अब ये भी आती है कि bibhav kumar जो है उनको तो टर्मिनेट कर दिया था विजिलेंस डिपार्टमेंट ने अप्रैल के अंदर। तो जब उन्हें टर्मिनेट कर ही दिया था तो फिर वो kejriwal के रेजिडेंस पे उस दिन क्या कर रहे थे। सेकेंडली, अभी swati maliwal के ऊपर भी ये एलिगेशंस आ रही हैं कि कुछ दिनों पहले एंटी करप्शन ब्यूरो ने डीसीडब्ल्यू की जिसकी वो चीफ रही थी, तो उसके अंदर इलीगल रिक्रूटमेंट का उनके ऊपर चार्ज लगाया हुआ। तो aam aadmi party में जो अतिशी हैं वो उनका ये भी कहना है कि swati maliwal ये सब इसलिए कर रही हैं क्योंकि उनके ऊपर ये केस चलाया गया था, तो उससे बचने के लिए वो शायद मे बी बीजेपी के सपोर्ट में इसलिए आ गई है। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीजें ये भी हैं कि वहां पे जो इंसिडेंट हुआ उसका कोई सीसीटीवी फुटेज प्रॉपर है नहीं। कुछ कुछ क्लिप्स जरूर आई हैं जो कि aam aadmi party ने रिलीज करी थी, बट तो वो जो क्लिप्स जो है वो बहुत छोटी छोटी सी क्लिप्स हैं जिसके अंदर दिख रहा है कि कैसे swati maliwal जो है वहाँ के उनके जो स्टाफ है उनको वहाँ पे थोड़े बहुत गाली गलौज कर रही हैं और वो वहाँ से बाहर निकल के भी जा रही हैं। तो देख के ऐसा लग नहीं रहा कि उनके साथ कोई बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ असॉल्ट वगैरह हुआ है। aam aadmi party इन दो क्लिप्स को लेकर ही कह रही है कि देखो वो सब नाटक कर रही है, लेकिन swati maliwal का ये कहना है कि भैया इन लोगों ने तो सीसीटीवी फुटेज की क्लिप्स ही डिलीट कर दी हैं, जो bibhav kumar था उनके फोन का डेटा इरेज कर दिया गया है, तो ये सब लोग जो है ये जानबूझ के इस चीज को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों आपका इस बारे में क्या सोचना है, क्या swati maliwal ये बीजेपी के फेवर्स पाने के लिए ये सब करना चाह रही हैं या सच में bibhav kumar ने उनको फिजिकली असॉल्ट किया? क्या है इसके पीछे का सच?